जोहार दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग Jharkhand GK का प्रैक्टिस सेट करेंगे और इस प्रैक्टिस सेट का जो पहला प्रश्न होगा वो झारखंड की नदियों से होगा। पहला प्रश्न ये है कि नदियाँ एवं उनके सहायक नदियों का सही मिलान करें। अब मैं यहाँ पर इसके आंसर के साथ ही मैं आपको बताऊंगी ताकि किसी तरह का कोई कन्फ्यूज़न ना हो। देखिए, अजय नदी, इसकी सहायक नदी कौन सी है? तो पथरो और जयंती, ये अजय की सहायक नदी है। अगला जो नदी है वो है गुमानी नदी, इसकी सहायक नदी कौन सी है? तो ये है मेरेल नदी। अगली नदी जो है वो है स्वर्ण रेखा नदी, इसकी सहायक नदी कौन सी है? तो ये है खरकई, कांची, संजय और कसाई, ये सभी नदियाँ जो हैं वो स्वर्ण रेखा की सहायक नदी है। मयूराक्षी नदी, इसकी सहायक नदी है टिपरा, पुसरो, भामरी और दौना, ये स्वर्ण रेखा नदी की सहायक नदी है। तो आपने इन नदियों के बारे में जाना और उनके जो प्रमुख जो इसके सहायक नदियां हैं उनके बारे में जाना। ये सभी झारखंड के क्षेत्र में प्रवाहित होती हैं। अब नेक्स्ट जो प्रश्न है ये झारखंड की नदियों से ही है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा कथन स्वर्णरेखा नदी के संबंध में सत्य नहीं है? आपको वो कथन चुनना है जो कि स्वर्णरेखा नदी से संबंधित सही नहीं है। तो सबसे पहला कथन है कि स्वतंत्र रूप से सागर में मिलने वाले राज्य की एकमात्र नदी है। तो ये कौन सी नदी है? तो वो स्वर्णरेखा नदी है और ये बिल्कुल सही है कि स्वर्णरेखा नदी जो है वो स्वतंत्र रूप से सागर में मिलने वाली राज्य की एकमात्र नदी है। अगला कथन है कि गेतलसूद बांध स्वर्णरेखा नदी पर बना हुआ है। तो ये भी कथन सही है, गेतलसूद बांध स्वर्णरेखा नदी पर बना हुआ है। नेक्स्ट कथन है कि स्वर्णरेखा का अपवाह क्षेत्र झारखंड के दक्षिण पूरब में है। तो ये भी कथन बिल्कुल सही है, स्वर्णरेखा का जो अपवाह क्षेत्र है वो झारखंड के दक्षिण पूरब में है। मैं यहाँ पर एक छोटा सा मैप बना करके मेरे ऐसे मित्रों को बताना चाहूँगी जो कि नई नई तैयारियों में लगे हैं और झारखंड के बारे में उनको बहुत ज़्यादा जानकारी है नहीं। देखिए किधर है दक्ष झारखंड का दक्षिण पूरब और कैसे स्वर्णरेखा नदी निकलती है। स्वर्णरेखा नदी देखिए यहाँ रांची की नगरी से निकली और ये दक्षिण पूरब की ओर प्रवाहित होती हुई आगे जा कर के बंगाल की खाड़ी में जा कर के मिल जाती है और यही झारखंड की एकमात्र नदी है जो कि स्वतंत्र रूप से जा कर के सागर में मिलती है। और इसका अपवाह क्षेत्र भी देख लिया आप लोग किधर है। इस अगला जो कथन, ये भी बिल्कुल सही है, सी नंबर। डी नंबर जो कथन है वो है कि इसकी सहायक नदी बोकारो और जमुनिया है। तो ये गलत दिया हुआ है, इसकी सहायक नदी जो है वो बोकारो और जमुनिया नहीं है। इसकी सहायक नदी मैंने इसके पहले वाले प्रश्न के उत्तर में मैंने बता दिया है। ऐसे फिर भी मैं एक बार आपको बता दूं, देखिए खरकई, कांची, संजय, कसाई, ये सभी स्वर्णरेखा की सहायक नदियां हैं। अगला प्रश्न झारखंड के खान और खनिज से है।
देखिए, इस सिलेबस में खान खनिज के बारे में बहुत सारे टॉपिक में मेंशन किया हुआ है, तो लगभग छः सात प्रश्न आप ऐसे रख लीजिए जो खान और खनिज से हो सकते हैं। तो वेनेडियम का उत्खनन राज्य के किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा होता है ये आपको बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा दुबला पारा और दुबला बेटा। यहाँ पर वेनेडियम का उत्खनन जो है वो सर्वाधिक होता है झारखंड में। और ये झारखंड के किस क्षेत्र में है? तो ये सिंहभूम में है, दुबला पारा और दुबला बेटा, जहाँ पर उत्खन झारखंड में वेनेडियम का सबसे ज़्यादा उत्खनन होता है। नेक्स्ट प्रश्न जो है वो है वित्तीय वर्ष 2019-20 में अनुमानित कुल दूध उत्पादन का प्रतिदिन कितना लीटर था? तो कुल दुग्ध उत्पादन का जो अगर मतलब अनुमान लगाया गया कि एक दिन में अड़सठ लाख लीटर दूध जो है वो उत्पादित हुआ है, उत्पादन हुआ है 2019-20 के बीच में। ठीक है, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल मैंने इसके पहले वाले प्रैक्टिस सेट में करा दिया है। देखिए, निम्न अभ्यारण्य और उसके क्षेत्र का गलत मिलान की मतलब मिलान का पहचान कीजिए। और इस क्वेश्चन को मैंने इसके पहले वाले प्रैक्टिस सेट में कराया, लेकिन फिर भी मैं आज करा देती हूँ। देखिए, महुआ टाड़ भेड़िया अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये लातेहार में है, ये सही है, आपको गलत मिलान बताना है। तोमचाची अभ्यारण्य कहाँ पर है? धनबाद में, ये भी सही है। लवालोंग अभ्यारण्य कहाँ पर? ये गिरिडीह, ये देखिए यहाँ पे टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, ये यहाँ कहाँ पर है लवालोंग अभ्यारण्य? तो ये है चतरा में। पालकोट अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये है गिरिडीह में, ये भी गलत है, ये ही आंसर जो है डी नंबर ये गलत है, यहाँ तो प्रिंट मिस्टेक की वजह से यहाँ गलती हो गई थी। पालकोट अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो ये है गुमला में। कहाँ पर है पालकोट अभ्यारण्य? तो ये है गुमला में। और आप सब याद रखेंगे, सिंगल भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इस तरीके से भी। तो जितने भी अभ्यारण्य कहाँ पर है, कौन से अभ्यारण्य कहाँ पर है, कौन सा जलप्रपात, गर्म जलप्रपात सब कहाँ पर है, ये सभी क्षेत्र आपको याद रखने हैं। निश्चित यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इस तरीके का टॉपिक जहाँ से एकदम कंफर्म है कि क्वेश्चन आएंगे तो उस वो सारे टॉपिक जो है एकदम आपको कंठस्थ कर लेने हैं। अगला प्रश्न है कि झारखंड के भौगोलिक सीमा के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है। अब देखिए, आपको इसके बारे में आपको अच्छे से जानना पड़ेगा कि आ, मतलब झारखंड का जो भौगोलिक सीमा है उसके बारे में। देखिए, झारखंड का गढ़वा जिला एकमात्र ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है, ये कथन है। पहला कि झारखंड का गढ़वा जिला एकमात्र ऐसा जिला है जो उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है, ये बिल्कुल सही है। अब यहाँ मैं आपको एक मैप बना करके भी बता देती हूँ, जो भी मेरे मित्र नए नए हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। गढ़वा कहाँ पर है झारखंड का? तो यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर है गढ़वा। ठीक है, अब ये गढ़वा जो है छत्तीसगढ़ के साथ भी अपनी सीमा साझा कर रहा है, यूपी के साथ भी अपनी सीमा साझा कर रहा है और बिहार के साथ भी अपनी सीमा साझा कर रहा है। तो तीन राज्यों के साथ गढ़वा जो अपनी सीमा को लगाता है। और झारखंड का ऐसा मतलब पहला जिला पहला जिला है, एकमात्र ऐसा जिला है जो कि तीन राज्यों के साथ इसकी सीमा लगती है।
साथ ही साथ गढ़वा एक ऐसा जिला है जो कि उत्तर प्रदेश के साथ भी अपनी सीमा साझा करता है और ऐसा करने वाला एकमात्र झारखंड का जिला है। कोई भी अन्य ज़िले जो हैं वो यूपी के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करते हैं। तो इतनी जानकारी आपको मिल गई गढ़वा जिला से। झारखंड के कुल चार ज़िले छत्तीसगढ़ की सीमा को स्पर्श करते हैं। अब हम लोग इसको भी देखेंगे। और छत्तीसगढ़ जो है वो झारखंड के किस क्षेत्र में है? तो ये है झारखंड के पश्चिम में है। पूरब में कौन सा है? तो पश्चिम बंगाल, पश्चिम में है छत्तीसगढ़, उत्तर में है बिहार और दक्षिण में है उड़ीसा। अगला जो कथन है वो ये है कि झारखंड के चार ज़िले उड़ीसा की सीमा को स्पर्श करते हैं, तो ये भी सही है और ये इसका सभी कथन सही है। चार ज़िले जो हैं छत्तीसगढ़ को स्पर्श करते हैं, चार ज़िले जो हैं वो उड़ीसा की सीमा को स्पर्श करते हैं, तो यानी कि ये सभी कथन जो हैं ये बिल्कुल सही हैं। तो आपने जाना, अब देखिए थोड़ा सा इसके डिटेल को भी हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। झारखंड राज्य के दस ज़िले बिहार को, दस ज़िले पश्चिम बंगाल को, चार ज़िले ज़िले उड़ीसा को और चार ज़िले छत्तीसगढ़ के साथ, एक ज़िला गढ़वा के साथ, जो कि उत्तर प्रदेश को स्पर्श करता है। तो सभी ज़िलों के बारे में आपने जान लिया। गढ़वा जो है, गढ़, माफ़ कीजिए, गढ़वा, लातेहार, गुमला और सिमडेगा, ये सभी छत्तीसगढ़ की सीमा के साथ साझा करते हैं। वहीं पर सिमडेगा, पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला खरसावां और पूर्वी सिंहभूम, ये सभी उड़ीसा के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। तो ये तो हो गया सीमा के बारे में डिटेल, और कहीं से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा तो जो मैं व्याख्या में बता रही हूँ तो आप उसको भी अच्छे से याद रखिए। आपको पता चल गया होगा कि कौन-कौन से ज़िले जो हैं उड़ीसा के साथ सीमा साझा करते हैं, कौन-कौन से ज़िले जो हैं वो छत्तीसगढ़ के साथ अपनी सीमा को लगाते हैं। अगला प्रश्न है कि झारखंड की जनगणना 2011 के आधार पे निम्न कथनों में से कौन सा कथन गलत है? अब आपको इसके लिए जनगणना 2011 जो झारखंड के संदर्भ में होगा वो आपको पढ़ना ज़रूरी है। झारखंड का जनसंख्या घनत्व क्या चार एक चार है, यानी कि 414 है। इसमें से आपको गलत कथन चुनना है। तो झारखंड का जनसंख्या घनत्व 414 है, ये बिल्कुल सही आंसर है। अगला कथन है कि झारखंड का साक्षरता दर छाछठ दशमलव चार प्रतिशत है, बिल्कुल सही है। झारखंड का साक्षरता दर छाछठ दशमलव चार प्रतिशत ही है। अगला प्रश्न है कि झारखंड में सबसे अधिक साक्षरता दर पूर्वी सिंहभूम में है, तो ये गलत है। झारखंड में सर्वाधिक साक्षरता दर कहाँ पर है? तो ये है रांची में। झारखंड में न्यूनतम साक्षरता दर पाकुड़ में है, ये बिल्कुल सही है। न्यूनतम जो साक्षरता दर है वो पाकुड़ में है, महिलाओं में भी पाकुड़ में है और पुरुषों में भी सबसे कम साक्षरता जो है वो पाकुड़ में ही है। तो इतनी सारी जानकारी आपको मिल गई एक ही प्रश्न के उत्तर में। अगला प्रश्न है कि साहेबगंज में स्थित जीवाश्म पार्क जिस, जिसका विकास मंदार नेचर क्लब के द्वारा किया गया है, किसके द्वारा? तो मंदार नेचर क्लब के द्वारा साहेबगंज में जो जीवाश्म पार्क है उसका विकास किया गया है। इस जीवाश्म पार्क को और किस नाम से जाना जाता है? तो ये है बीरबल साहनी जीवाश्म पार्क। तो यहाँ पर एक ही प्रश्न में कितने डिटेल आपको मिल गए? तो जो बीरबल साहनी जीवाश्म पार्क कहाँ पर है? तो ये है साहेबगंज में। ठीक है, और साहेबगंज मैं आपको लोकेट करके बता देती हूँ झारखंड के किस क्षेत्र में है, ताकि मेरे वैसे भी मित्र कनेक्ट हो जाएं जो कि नई नई लगे हुए तैयारी में देखें। इसके लिए मैप का जानकारी आपको बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर साहेबगंज है और यहीं पर बीरबल साहनी जीवाश्म पार्क स्थित है। और इस जीवाश्म पार्क के विकास में किसने मदद की, इसके द्वारा कराया गया है? तो मंदार नेचर क्लब के द्वारा इसका निर्माण कराया गया है। ठीक है, थोड़ा सा और इसको हम लोग डिटेल में जानें इसके व्याख्या में। झारखंड राज्य बनने के बाद साहेबगंज क्षेत्र में राजमहल की पहाड़ियों के इर्द गिर्द nature club, Mandar nature club के द्वारा राजमहल जीवाश्म उद्यान विकसित किया गया है। ठीक है, अगला जो प्रश्न है वो है जामाडोबा, स्वांग, करगली, लोधना, पाथरडी, भोजुडी, कथारा एवं दुग्धा नामक ये झारखंड का क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है ये सभी? तो ये को, कोयला धोवन उद्योग, कोलवाशरी जिसको बोलते हैं, कोलवाशरी बोलिए या कोयला धोवन उद्योग बोलिए, सब एक होते हैं। ठीक है, तो ये सभी क्षेत्र जो हैं वो कोयला धोवन उद्योग के लिए प्रसिद्ध हैं। कितनी जानकारी आपको मिल गई? हो सकता है कि यहाँ से प्रश्न ऐसे निकल के पूछ लिया जाए, करगली किस लिए फेमस है, या फिर पा भोजुडी पाथरडी किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये कोयला धोवन उद्योग है। तो मैंने वो सारे नाम यहाँ दे दिए हैं एक ही बार में। देखिए, जमाडोबा, स्वांग, करगली, लोदना, पाथरडी, भोजुडी, कथारा और दुग्धा, ये सभी क्षेत्र जो हैं वो कोयला धोवन उद्योग के लिए प्रसिद्ध हैं। अगला प्रश्न है, मैंने आपको बताया खान खनिज उद्योग धंधों, ये सबसे बहुत प्रश्न होंगे क्योंकि ये इंडस्ट्री का भी भाग है, ये खान खनिज से भी है, भूगोल का भी भाग है, औद्योगिक नीति औद्योगिक उद्योगों के विकास से भी का भी ये भाग है। झारखंड के प्रमुख जलप्रपात तथा उनमें से कौन सा मिलान जो ज, मतलब झारखंड के जो जलप्रपात हैं और जो मिलान इसमें किया गया है, तो इसमें आपको गलत मिलान बताना है। तो आंसर के साथ ही मैं बता दूंगी गलत मिलान कौन सा है, ये आपको बताना है। तो ये पहला जो ऑप्शन है गौतम धारा जलप्रपात हजारीबाग दामोदर, ये जो मिलान है ये गलत है। सदनी घाट जलप्रपात कहाँ पर है? गुमला में शंख नदी पर है, ये सही है। हिरनी जलप्रपात पश्चिमी सिंहभूम गरहा नदी पर, ये भी सही है। मोतीझरा जलप्रपात राजमहल अजय नदी, ये भी सही है। ठीक है, तो गौतम धारा जलप्रपात कहाँ पर है? ये दामोदर नदी पर नहीं है। गौतम धारा जलप्रपात आप सभी बताएँगे किस जगह पर है, किस जगह पर है और किस नदी पर बना हुआ है जलप्रपात, गौतम धारा जलप्रपात। ये सब आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। बाकी के जितने भी ऑप्शन है सही है। सदनी घाट जलप्रपात गुमला जो शंख नदी पर है ये सही है। हिरनी जलप्रपात पश्चिमी सिंहभूम ये गरहा नदी पर है, ये भी सही है। मोतीझरा जलप्रपात अजय नदी पर बना हुआ है राजमहल के क्षेत्र में, ये भी सही है। लेकिन लेकिन आ, ये जो है आ, सदनी घाट ये गौतम धारा जलप्रपात ये किस नदी पर बना हुआ है ये सही है। आपको बताना है किस नदी पर बना हुआ है और किस जगह पर है ये। देखिए मोतीझरा जलप्रपात इसका जो ऑप्शन नंबर ये जो अजय नदी है क्या ये आपको भी इसका भी बताना है क्या ये सही है या गलत है। अगला जो प्रश्न है वो है कि झारखंड की औद्योगिक नीति के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं ये भी जानना चाहती हूँ कि आप यहाँ तक के वीडियो देखते हैं कि नहीं देखते हैं, मतलब मैं क्योंकि लंबा वीडियो बन रहा है तो यहाँ तक आप क्लास कर भी पाते हैं नहीं कर पाते हैं, ये भी मुझे जानना है। झारखंड औद्योगिक नीति के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। अब औद्योगिक नीति से क्वेश्चन तो आएंगे ही, आप सबको पता है कि पाँच छः क्वेश्चन जो होंगे वो झारखंड की औद्योगिक नीति से आएंगे। तो आपको इसमें से कथन सही बताना है कि कौन सा कथन, माफ़ कीजिएगा, कौन सा कथन सही है या नहीं है, ये चीज़ बताना। एक बार और क्वेश्चन मैं रीड कर देती हूँ। निम्न कथनों पर विचार कीजिए, आपको विचार करके बताना है। देखिए ऑप्शन नंबर ए जो है, एक है, इस नीति की घोषणा पहली बार, झारखंड की औद्योगिक नीति के बारे में बहुत पूछा जा रहा है कि इस नीति की घोषणा पहली बार 2001 में की गई थी। ये आपको बताना है कि सही है कि गलत है। इसमें 12% विकास दर का लक्ष्य रखा गया था। तीसरा जो है वही कि राज्य के द्वारा इन्वेस्टर मीट के आयोजन का प्रस्ताव इसी नीति के अंतर्गत रखा गया था। और चौथा है कि इस नीति के बाद राज्य में कोई भी मेगा उद्योग, मेगा होगा यहाँ पर, मेगा नहीं होगा, मेगा मेगा उद्योग, वृहद उद्योग और मध्य एवं लघु उद्योग की स्थापना हुई है। तीसरा कथन जो सी है ये सही है, यानी कि एक और चार सही है, बाकी के सभी गलत हैं। ठीक है, इसमें बारह प्रतिशत विकास दर का लक्ष्य नहीं रखा गया था। अब हम लोग इसको यहाँ पर डिटेल में देखते हैं। औद्योगिक नीति की घोषणा सबसे पहले 2001 में हुई थी। कब हुई थी? झारखंड में औद्योगिक नीति की घोषणा, क्योंकि 2000 ईस्वी में तो झारखंड बनकर तैयार ही हुआ था, झारखंड का गठन ही हुआ था, तो अब औद्योगिक नीति कैसे बन जाएगी? तो 2001 में औद्योगिक नीति बनी। इसके तहत 10 प्रतिशत, वहाँ पे ऑप्शन क्या था ऑप्शन में 12 प्रतिशत ना, तो ये गलत है, 10 प्रतिशत विकास दर का लक्ष्य रखा गया था। और राज्य के द्वारा इन्वेस्टर मीट समिट मीट का आयोजन का प्रस्ताव झारखंड की औद्योगिक नीति 2012 में रखी गई थी, ना कि 2001 में रखी थी गई थी। तो 2012 की भी औद्योगिक नीति है वो भी आपको पढ़नी है।
अगला जो प्रश्न है, ये भी झारखंड की औद्योगिक नीति सही है। झारखंड की औद्योगिक नीति 2001 की सफलता को ध्यान में रख करके किस नई औद्योगिक नीति को लागू किया गया है? तो जब देखा गया कि 2001 का औद्योगिक नीति सफल रहा तो उसके बाद फिर से दूसरी औद्योगिक नीति बनाई गई और ये नीति थी कौन सी? तो झारखंड औद्योगिक नीति 2012। ठीक है, तो दूसरी औद्योगिक नीति कब आई थी झारखंड में? तो ये आई थी 2012। पहली कब आई थी? तो 2001 में। थोड़ा सा हम लोग इसको डिटेल में भी हम लोग थोड़ा देखें। झारखंड औद्योगिक नीति 2001 के लागू होने के बाद झारखंड औद्योगिक विकास में बहुत ज़्यादा प्रगति हो गई थी, बहुत विकास, बहुत ज़्यादा विकास हुआ था, क्योंकि यहाँ पे देखिए कच्चे माल उपलब्ध हैं, श्रम उपलब्ध है, आसपास नज़दीक में बाज़ार उपलब्ध है, सस्ते श्रम उपलब्ध हैं, खास करके कच्चे माल को ले आने ले जाने का परिवहन का जो सुविधा होना चाहिए वो सब भी सही तरीके से उपलब्ध है। तो फिर यहाँ पे इंडस्ट्री का विकास तो होना ही है। इस नीति के कारण मतलब पहला जो विकास मतलब सही तरीके से विकास गया 2001 का जो मतलब विकास नीति औद्योगिक विकास नीति बनाई गई, तो उसका देखा गया कि इसका परिणाम बहुत अच्छा निकला। तो इस नीति के कारण राज्य में छब्बीस वृहद उद्योग, अट्ठारह हज़ार एक सौ नौ सूक्ष्म एवं छोटे उद्योग की स्थापना हुई और इतने इतना ज़्यादा डेवलप हुआ। तो इसके बाद इसी चीज़ को ध्यान में रख करके औद्योगिक नीति 2012 जो है वो फिर लाई गई। अब हम एक औद्योगिक नीति आई 2016 में, अब हम लोग उसके बारे में देखें तो झारखंड औद्योगिक एवं प्रोत्साहन नीति 2016 का उद्देश्य क्या था? अब आपको 2016 में जो औद्योगिक नीति आई है, औद्योगिक एवं प्रोत्साहन नीति, इसका उद्देश्य पूछा जा रहा है। तो आप सभी जानते होंगे इसको अच्छे से, तभी तो इसका आंसर कर पाएंगे। देखिए क्या दिया हुआ, कौन कौन से कथन दिए हुए हैं। तो भारत सरकार की विभिन्न नीतियों को एवं कौशल विकास, डिजिटल इंडिया, स्मार्ट सिटी योजना, इन सभी को उचित ढंग से लागू करना, बड़े उद्योग, सूक्ष्म उद्योग, लघु एवं मध्यम उद्योगों के बीच में संपर्क स्थापित करना, शोध कार्य एवं तकनीकी क्षेत्रों में विकास को प्रोत्साहन देना। तो ये सभी कथन जो हैं वो सही हैं। तो आज आपने कुछ ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा जो कि जेपीएससी के सिलेबस के अकॉर्डिंग था और आपके एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट। तो आप आजकल की क्लास में हम लोग इसके आगे का प्रश्न लेंगे जो कि पुनर्स्थापन और पुनर्वास नीति से शुरुआत होगी और हम लोग आगे बढ़ते हुए और भी अन्य टॉपिक जो कि सिलेबस के अकॉर्डिंग है वो करेंगे। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, लेते हैं आपसे विदा, धन्यवाद।